डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आज हम लोग ऑर्गेनिम्स एंड पॉपुलेशंस चैप्टर का पॉपुलेशन वाला पार्ट आज से हम लोग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले तो आप समझिए कि पॉपुलेशन कहते किसको हैं। तो पॉपुलेशन को हिंदी में हम लोग आबादी या समष्टि भी कहते हैं। आ, ऐसे समझिएगा कि पॉपुलेशन को डिफाइन करने के लिए, पॉपुलेशन को परिभाषित करने के लिए सबसे पहले आपको एक फिक्स एरिया, निश्चित क्षेत्र आपको निर्धारित करना होगा। ठीक है, आपको बताना होगा कि आप किस एरिया का, किस क्षेत्र का पॉपुलेशन बता रहे हैं। एक बात तो हमने बोला क्या कि एरिया फिक्स रखना पड़ेगा, ठीक है ना। दूसरा कहता है कि पॉपुलेशन हमेशा एक ही प्रकार के जीवों का या ऑर्गेनिजम्स का होता है, मतलब एक ही स्पीसीज का एक पॉपुलेशन होता है, आ, एक ही स्पीसीज का, स्पीसीज नहीं। और थर्ड क्या है कि जब भी आप पॉपुलेशन को डिफाइन करते हैं तो आपको टाइम क्या करना पड़ेगा, टाइम आपको निर्धारित करना पड़ेगा, ठीक है ना। टाइम आपको बताना पड़ेगा किस टाइम में आप पॉपुलेशन के बारे में बात कर रहे हैं। अब जरा परिभाषित करते हैं इन तीन आधारों पर, एरिया निर्धारित करके फिक्स्ड एरिया में किसी एक स्पीसीज का एक खास टाइम में पॉपुलेशन क्या होता है। तो एक निश्चित एरिया में, जैसे मान लो हमने ये बाउंड्री बना दिया, एक निश्चित एरिया में एक ही स्पीसीज के, मान लो हम लोग ह्यूमन बींग्स का बात करें, मनुष्य, तो मनुष्य का या किसी प्लांट का या किसी दूसरे एनिमल का, लेकिन स्पीसीज हमेशा एक होना चाहिए, नहीं तो एक एरिया में एक प्रकार के सदस्यों या इंडिविजुअल्स का जो संख्या होता है, का जो समूह होता है, उसको हम लोग पॉपुलेशन कहते हैं। नहीं, हम लोग फिर से एक बार बोलेंगे पॉपुलेशन क्या है, तो एक निश्चित एरिया में, एक दिए गए फिक्स्ड एरिया में, एक निश्चित समय में एक प्रकार के जीवों, एक प्रकार के इंडिविजुअल के समूह को हम लोग पॉपुलेशन या आबादी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो पॉपुलेशन हम लोग पढ़ना शुरू किए हैं, एक बड़ा सा ये भाग है हम लोग के चैप्टर का, तो इसके कई सारे कैरेक्टरिस्टिक्स या गुण होते हैं जिनको हम लोग पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स भी कहते हैं। तो ये पॉपुलेशन के गुण कौन-कौन से हैं या पॉपुलेशन एट्रीब्यूट्स कौन-कौन से हैं, जरा इनको देखा जाएगा। इसमें कुछ टर्म्स हैं, कुछ शब्द हैं जिनको हम लोगों ने परिभाषित किया है। आज के लेक्चर में कुछ देखेंगे और नेक्स्ट लेक्चर में फिर बाकी को हम लोग कवर करेंगे। आज जो फर्स्ट टर्म हम लोग देखेंगे पॉपुलेशन में, वह है पॉपुलेशन डेंसिटी। नहीं, डेंसिटी का मतलब क्या होता है, घनत्व हिंदी में बोलते हैं, घनत्व नहीं, समष्टि घनत्व या आबादी घनत्व। ये घनत्व क्या होता है, तो मान लो इसको हम लोग यहाँ पे जो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन है, जो गणितीय जो निरूपण है, उससे समझें तो ज्यादा समझ में आएगा। मतलब कि जैसे मान लो कि उन्होंने बोला कि किसी एरिया में जो एक प्रकार के जीवों का, एक प्रकार के इंडिविजुअल्स का ग्रुप है, उसको पॉपुलेशन कह रहे हैं। तो मान लो कि ये एरिया पाँच वर्ग किलोमीटर का है, पाँच किलोमीटर स्क्वायर का है, नहीं, और इस पाँच किलोमीटर स्क्वायर में टोटल मान लो कि पाँच हजार ह्यूमन बींग्स रहते हैं, मनुष्य रहते हैं, नहीं, पाँच हजार ह्यूमंस रखते हैं। तो क्या है, अब हमको निकालना है कि भाई पॉपुलेशन डेंसिटी क्या है। तो क्या करेंगे हम लोग कि टोटल जो इंडिविजुअल्स हैं, टोटल जो सदस्य हैं, उनमें टोटल एरिया से हम लोग भाग लगा देंगे, नहीं तो इससे फायदा क्या हो जाएगा। मान लो यहाँ पर टोटल इंडिविजुअल्स हो गए पाँच हजार और एरिया हो गया पाँच वर्ग किलोमीटर, तो भाग लगा दिया तो हो गया प्रति वर्ग किलोमीटर कितना, तो एक हजार मनुष्य। तो ये क्या निकल के आया, पॉपुलेशन डेंसिटी निकल के आया, नहीं। तो अगर इसको परिभाषित करना, उसको डिफाइन करना हो, तो हम लोग बोलेंगे कि number of individuals of a population present per unit area at a given time. एक दिए गए समय में एकांक क्षेत्रफल में पर यूनिट एरिया में जितने इंडिविजुअल, जितने सदस्य एक पॉपुलेशन के उपस्थित होते हैं, उसे उस पॉपुलेशन का पॉपुलेशन डेंसिटी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है सेक्स रेशियो, नहीं लिंगानुपात हिंदी में बोलते हैं। लिंगानुपात का मतलब हुआ कि किसी भी पॉपुलेशन में दो तरह के इंडिविजुअल होते हैं, उसमें मेल भी होते हैं और उसमें फीमेल भी होती हैं, नहीं तो मेल और फीमेल का जो अनुपात है, जो रेशियो है, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, सेक्स रेशियो या लिंगानुपात कहते हैं। सामान्य रूप से किसी भी पॉपुलेशन में जो सेक्स रेशियो है वह 1000 पॉपुलेशन साइज में निर्धारित किया जाता है या देखा जाता है। तो हम लोगों ने डिफिनीशन में क्या लिख दिया है कि नंबर ऑफ मेल्स और फीमेल्स पर थाउजेंड पॉपुलेशन, एक हजार पॉपुलेशन में मेल और फीमेल का जो संख्या है वह क्या है, उस पॉपुलेशन का सेक्स रेशियो है। और एग्जाम्पल से समझें तो मान लो कि एक हजार किसी गाँव का या किसी मोहल्ले का पॉपुलेशन है मनुष्यों का, उसमें से मान लो कि 550, हम लोग मान लेते हैं कि 550 क्या है, मेल है, नहीं, और च-, आ, बाकी कितने बच गए, तो 450, ये 450 क्या हो गए, फीमेल हो गए। तो अब हमको अगर सेक्स रेशियो निकालना है उस पॉपुलेशन का, तो हम लोग क्या किए, पाँच सौ पचास बटा चार सौ पचास, नहीं तो कितना हो जाएगा, जरा देखो तो 55 बटा 45, इसको ऐसे कर सकते हैं ना हम लोग, 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा, इधर 11 और इधर 9, मतलब 11 बाई नाइन। ये हो गया सेक्स रेशियो उस गाँव का। नहीं, इसका मतलब है कि उस गाँव में हर 11 मेल पर कितने फीमेल हैं? तो नाइन फीमेल है। ठीक है, ये हो गया सेक्स रेशियो। अगला जो टर्म है एक पॉपुलेशन में जो हम लोग को पढ़ना चाहिए वह है नेटालिटी या बर्थ। नहीं, बर्थ मतलब जन्म, नेटालिटी या बर्थ। अब देखो जरा सा ये है क्या, तो number of birth during a given period in a population. एक समय निर्धारित कर देते हैं, वो समय एक सप्ताह का हो सकता है, वो समय एक महीने का हो सकता है, वो समय एक साल का हो सकता है, कोई भी एक टाइम हम लोग निर्धारित कर देते हैं और उस निर्धारित समय में एक पॉपुलेशन को देखते हैं। उस पॉपुलेशन में जितने नए सदस्य जन्म लेते हैं, नहीं, जितना जन्म होता है वह क्या है, वो उस पॉपुलेशन का नेटालिटी या बर्थ है। नहीं, नेटालिटी या बर्थ है। मान लो कि 1000 का एक पॉपुलेशन है और उसमें एक साल में 50 बच्चों ने जन्म लिया, तो उस पॉपुलेशन की नेटालिटी क्या हो गई, 50 हो गई। अब इसमें नेटालिटी के साथ एक वर्ड हम लोग को पढ़ना है, नेटालिटी रेट, या इसी को हम लोग बर्थ रेट भी बोलते हैं। नहीं, जन्म दर, बर्थ रेट या नेटालिटी रेट। अब ये बर्थ रेट या नेटालिटी रेट क्या है, नहीं तो ये क्या है, कैसे समझना कि आ, ये एक टाइप का रेशियो है, ये भी क्या है, एक टाइप का रेशियो या अनुपात है। क्या अनुपात है कि गिवन टाइम में, एक दिए गए समय में जितने इंडिविजुअल का जन्म होता है, मान लो कि एक पॉपुलेशन से हम लोगों ने एग्जांपल में लिया कि एक साल में 50 इंडिविजुअल ने जन्म लिया, तो हमने 50 यहां लिख दिया। और कितने पॉपुलेशन पे, जो ओरिजिनल पॉपुलेशन था कितना था, 1000 था, तो 1000 पॉपुलेशन में 50 इंडिविजुअल ने जन्म लिया, 50 लोगों ने जन्म लिया। तो आपसे अगर आपसे पूछा जाए कि भाई इस पॉपुलेशन का बर्थ रेट क्या है, तो आप क्या करेंगे कि 50 में 1000 से भाग लगा देंगे, एक रेशियो निकाल लेंगे, तो क्या हो जाएगा, पर इंडिविजुअल जो बर्थ है, जो जन्म है, उसकी संख्या निकल के आएगी, जिसको कि आप बर्थ रेट कहेंगे। जैसे कि हम लोग इस एग्जाम्पल के केस में जहां 1000 पॉपुलेशन पे 50 बर्थ हुआ है, तो हमने क्या किया कि इसको डिवाइड कर दिया 50 को 1000 से, जरा सोच के देखो, इसे ये गया, और हम लोग 5 से 100 को डिवाइड करते हैं तो यहाँ क्या हो जाएगा, 20, नहीं मतलब वन अपॉन ट्वेंटी, एक बटा बीस, अगर इसको डेसिमल में कन्वर्ट करोगे तो वो भी हो जाएगा। ये क्या निकल के आया, बर्थ रेट निकल के आया। तो हम समझेंगे कि भाई बर्थ रेट क्या है, तो यह एक रेशियो है, एक अनुपात है, जिसमें कि एक निश्चित समय में, एक दिए गए समय में पॉपुलेशन का जो ओरिजिनल साइज है उसमें कितने लोगों का जन्म हुआ और इस हिसाब से पर इंडिविजुअल कितना बर्थ हुआ। ठीक इसी तरह से दूसरा कॉन्सेप्ट है मोर्टालिटी का, मृत्यु या डेथ का। नहीं तो डेथ क्या है? तो वैसे ही एक गिवन टाइम में, एक दिए गए समय में कितने सदस्यों का डेथ होता है, कितने इंडिविजुअल्स का डेथ होता है। एक पॉपुलेशन हम लोगों ने चुन लिया, मान लो कि एक हज़ार लोगों का पॉपुलेशन है, तो एक समय में, जैसे मान लो कि एक साल में अगर पचास लोगों का डेथ हुआ तो उस पॉपुलेशन की मोर्टालिटी या डेथ क्या हो गई, फिफ्टी हो गई। अब ऐसे ही अगर डेथ रेट निकालना हो तो जैसे हम लोग बर्थ रेट निकाले थे वैसे ही डेथ रेट निकाल लेंगे। एक पॉपुलेशन में एक साइज में मान लो कि फिफ्टी लोगों का डेथ हुआ है तो उसमें पर इंडिविजुअल हर व्यक्ति के हिसाब से देखा जाए तो कितना डेथ हुआ, तो हम लोग क्या करेंगे कि फिफ्टी बाई वन थाउजेंड कर देंगे। अब ये जो आएगा, जो भी वैल्यू इसका आएगा वह क्या हो जाएगा, उसका डेथ रेट हो जाएगा। ठीक है, इसमें कुछ और भी टर्म हैं जिनको कि हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में कवर करेंगे। इसको ध्यान से आप लोग एक एक करके पढ़िएगा। Thank you.